जहां देरदून से महतपूर खबर जहां थोड़ी देर में वाइल लाइफ बोर्ड की बैठाक सीम पुशकर सिंग धामी की अध्यक्ष्टा में यह बैठाक होगी जहां मुआफजा राश्ची बढ़ाने पर मोहर लग सकती है थोड़ी देर में Wildlife Board की ये बैठक देरदून से ये खास अबडेट जहां सीम पुषकर सिंग धामी की अधेक्ष्टा में बैठक होगी इस बैठक में मुआफजा राशी बढ़ाने पर मोहर लग सकती है चार लाख रुपे से बढ़ा कर इसे पाच लाख रुपे किया जा सकता है जॉली ग्रांट एरपोर्ट विस्तारी करण का आ सकता है प्रस्ताव विस्तारी करण को चाहिए है 87 हेक्टियर फॉरस्ट लैंड तो वहीं शिवाले का इलिफैंट रिजर्फ के कारण लैंड ट्रांसफर में अर्चन हा रही है बूर्ट मिटिंग में लैंड ट्रांसफर पर विचार हो सकता है जहां बुग्यालियों के कंजर्वेशन को लेकर भी चर्चाख हो सकती है हमारे विशेश समधाता सुधीब जैन हमाय साथ जुड़ गए है सुधीब क्या कुछ अपडेट मन्थन का दौर है और इस दोरान तमाम संभावनाएं बरकरान है मौके से क्या जानकारी सब्सक्राइब बॉर्ड की बैठक है और यह मुखमंत्री पुषकर सिंधामी की देख्षता में शुरू होने वाली है मुखमंत्री तोड़ी देर में इस बैठक में पहुंच रहे हैं यह वीर्चंद जलवाली से महागार में आयोजित हो रही है कि जो बॉर्ड बैठक का प्रमुक एजन्डा हमारे पास है एक जो बन जीव और मानक संगर्ष में मौते होती हैं उसमेरा सरकार मुखजरासी बढ़ाने जा रही है यह चार लाग से बलकर पाच लाग हो सकता है और जो सब्सक्राइब प्रपोजल है वो जॉली ग्रांट एरपोर्ट के विस्तार का है क्योंकि तीन सो छोटी बड़ी इमारतों का दिवन किया जाना है और भारत सरकार के जो पेंदरी नागरी कुडेन मंत्री है उनका पत्र जो राज्य सरकार को आया था कि आप जमीन अद्गहन करके दीजिए और बाकि निर्मार हम कराएंगे और भारत सरकार और राज्य सरकार की कोसिस है कि राज्य की आए डबल हो तो ऐसे में इंटरनेशनल ऑपरेशन्स देरादून से होना आवश्यक है क्योंकि बाहर से जो बड़े देश के बड़े देश या ऐसे निवेशक हैं उनको भी तक दिल्ली लेंड होके फिर आना पड़ता है तो राज्य सरकार इस पर भी कोई बड़ा मिमें ले सकती है और इसके विस्तारी करण के लिए जो राजसु का खर्च है वो तो हई है पासी हेक्टेर फॉरिष्ट लेंड के आप सकता है जो सबसे बड़ी बाधा होगी जो बड़े जहाज होते हैं उनके मुमेंट का जो उपर का छेष रहे जहां वो उनको रेंडिंग चाहिए या रनिंग के लिए रनिंग स्क्रिप चाहिए उसमें सकता ही सेक्टेर जो फॉ बैठक में मुद्दा यानि प्रस्ताव है प्रपोजन है और बोर्ड बैठक में लैंड ट्रांसपर पर भी विचार हो सकता है यानि इतना पहाज निकाल कर राज परकार को दे दिया जाए और जो बुग्याल है पहालों के जो बड़े घांस के मैदान होते हैं इने बुग् दौन है बुग्यालों जो पहाल के उचाई वाले जिनकदों के उचाई वाले इलाकों में इस से से बिलकूल बैठक को लेकर किस तरी की कि हल चल है मोके से क्या कुछी देर में ये बैठक शोरू होने वाली है सुदी जी मुकमत्री पहुंच रहे हैं और थोड़ी ही देर में ये बैटक चुरू हो जाएगी और वनिभाग के बड़े अपसर प्रमुक्सची वन समेट कई सीनियर ओफिसर इसमें मौझूद है इसमें जो एजन्डा निकलेगा जो तय होगा उसके अधार परागिती कारियोजना होगी क्योंकि रास्तरकार को वन पर्रावन संद्रक्षण पर भी ध्याम देना साथी अपने विकास के एजन्डे को डिवल्प्मेंट के जन्डे को भी आगे बनाना है में समावेज बना रहे इस बात का भी रास्तरकार को ख्याल लगना है विल्कुल ठीक है आप नज़र बनाकर रखिएगा बैटक पर बहुत शुक्रिया सुदीब आपका